नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शोमनात और ब्लैक शॉड में आपका फिर से सुवागत है आज मैं दिखाने वाला हूँ कि जो यूट्यूब के तरप से आपका सेम केटोगरी का चैनल जो चैनल रिकमेंडेशन आता है वो कैसे इनेवल कीजिएगा कैसे डिसवल कीजिएगा क्या होता है हमको नहीं पता बिलकुल भी कि चैनल जो रिकमेंडेशन भीजता है उससे कुछ फाइदा आपका होता है कि नहीं होता है हमको नहीं पता तो फिर भी आप अगर चाहते हो कि आपका चैनल किसी दूसरे चैनल को promote ना करे या कुछ ना करे ठीक है उसका recommendation ना दे तो आप enable कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि नहीं भाई आपका viewers को और भी ज्यादा फाइदा मिले अगर आपके चैनल पर वो वीडियो नहीं है अच्छे कोई बहतर वीडियो मिले तो आप चैनल रेकमेंडेशन को और रख सकते हो नहीं पता बिल्कुल कि आपको यह फाइदा होता है कि नहीं होता है यह हमको बिल्कुल नहीं पता तो फिर भी मैं यह वीडियो बना रहा हूं कि यह भी एक options है काफी लोग नहीं जानते हैं लेकि अगर आप चैनल रेकमेंडेशन को और रखते हो तो व्त को काफी हटा है कशियम करता है क्या करना है आप यूट्यूब को लॉग न कर लेना है उसके बाद माय चैनल जो पेज है उस पे आ जाना है यहां पर देखिए यहां पर जैसे पहले आप login करते हो तो directly home पर आता हूँ, मैं फिलाल यहां पर जैसे मैं bookmark करके रखा हूँ, bookmark add करके रखा हूँ, तो क्या करता हूँ, directly उस पर click करता हूँ, उसके बाद channel login कर लेता हूँ, तो directly dashboard पर आता हूँ, normally अगर youtube.com से जाते हो, तो home पर आते हो, okay तो my channel पर आपको आना है, click करके ठीक है, उसके बाद थोड़ा scroll करके नीचे जाना है, यहां पर देखिए popular channel, मतलब आपका जैसे same category का जो channel है, वो ही दिखाएगा, यहां पर देखिए popular channels, यहां पर enable disable किया हूआ है, मैं enable करके रखा हूँ, क्योंकि मेरे viewers को मैं चाहता हूँ कि अच्छा experience मिले, अच्छा videos मिले, तो ओके, यहां पर देखिए, तेलेगु टेच, टाट्स, बिलीफ और यू, माइ स्मार्ट सपोर्ट आलसो, प्रोग्रामिंग नॉलेज, जो भी है, कुदेवाट, कुछ क्या पता नहीं थी, वर्ल्ड, यह सब कुछ है, यहां पर यह popular channel, यह YouTube के तरफ से यह recommendation करता है, recommend करता है, कि यह same category का यह channel आपको यहां पर recommendation करेगा, तो इसको अगर आप चाहते हो कि enable करना चाहते हो, तो enable ही रहता है, पहले जो default setting होता है, YouTube के तरफ से अगर आप किसी, मतलब कोई भी, कभी भी आप अगर share chart नहीं किये हो, तो अगर आप disable करना चाहते हो, यहां पर देख ही जाए हैं तो इस पर click कर दिजीगा, तो disable हो गया, देखिये, यहां पर popular channels अब show नहीं कर रहा है, मतलब कोई channel recommendations नहीं दे रहा है, recommend नहीं कर रहा है, अगर आप enable करते हो तो यहां पर enable na domain कर रहा है, फिर disconnect कर रहा है, अगर प्रेकॉमेंट नहीं कर रहे हो ओके तो आपको पता चल गया है कि कैसे एनवल करना है हमको नहीं पता कि यह पता नहीं इससे यह होता है मतलब एक यूट्यूवर को help होता है कि नहीं पता लेकिन जो आपका subscriber है जो आपका viewers है उसको बहुत ही help होता है यह तो एकदम मैं 100% मानत अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो पर थैंक यू कर दो